Hello friends, welcome to my YouTube channel AV academy. दोस्तों मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AV academy के साथ। दोस्तों आज का क्लास हमारा हिस्ट्री का होगा और हिस्ट्री के अंतर्गत आज हम लोग दिल्ली सल्तनत को पढ़ेंगे। दिल्ली सल्तनत जिसका शासनकाल है 1200 से लेकर के 1526 ईस्वी। इसको देखेंगे कि मतलब दिल्ली पर किस किस वंश का शासन रहा, इस चीज़ को हम लोग आज देखेंगे। ठीक है, तो दोस्तों पिछले क्लास में हम लोगों ने मध्यकालीन भारत का इतिहास पढ़ा, तो जिन लोगों ने पिछले क्लास को नहीं किया है उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को डाल दूंगी ताकि आप लोग पिछले क्लास को कर ले। चलिए आज की क्लास को तो शुरू करते हैं, दिल्ली सल्तनत। ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत पे किस किस वंश का शासन रहा इसको देखते हैं। पहला है गुलाम वंश, दूसरा है खिलजी वंश, तीसरा है तुगलक वंश, चौथा सैयद वंश और पांचवा लोधी वंश। लोधी वंश का शासक रहा। तो इसका एक ट्रिक भी मैं बताई थी, गुलाब खिले तुम सेंट लो। और दिल्ली सल्तनत पे शासन करने वाले वंश का ट्रिक है गुलाब खिले तुम सेंट लो। गुलाब से गुलाम वंश, खिले से खिलजी वंश, तुम से तुगलक वंश, सेंट से सैयद वंश और लो से लोधी वंश। ठीक है, तो यह ट्रिक है, हमारे ट्रिक की वीडियो पे डाला गया तो आप लोग उसको देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बताती हूँ मैं। गुलाम वंश में टोटल 11 शासक थे, खिलजी वंश में टोटल 5 शासक, तुगलक वंश में टोटल 9 शासक और सैयद वंश में टोटल 4 शासक और लोधी वंश में 3 शासक थे। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग गुलाम वंश को। ठीक है, गुलाम वंश को पहले देख लेते हैं कि किस किस शासन ने और कब शासन किया। तो गुलाम वंश में टोटल 11 शासक ने शासन किया। कुतुबी राजवंश को देखते हैं जिसमें पहला शासन जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया 1206 से 1210 ईस्वी। इसकी राजधानी थी कुतुबुद्दीन ऐबक जो उस समय जब शासन कर रहे थे तो इसकी राजधानी लाहौर थी। ठीक है, और कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आराम शाह ने शासन किया 1210 ईस्वी में। ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं शमसी राजवंश। शमसी राजवंश जिसमें इल्तुतमिश से जो 1210 से लेकर के 1236 ईस्वी तक शासन की। इसकी राजधानी है दिल्ली। ठीक है, इल्तुतमिश जब शासन करने आए तो इसकी राजधानी दिल्ली हो गई। ठीक है, 1210 ईस्वी से लेकर के 1236 ईस्वी तक शासन की इल्तुतमिश ने। उसके बाद आए रुकुनुद्दीन फिरोज शाह जो कि 1236 में शासन किए। फिर रजिया सुल्तान जो 1236 से लेकर के 1239 में शासन की और ये पहली मुस्लिम महिला शासिका थी दिल्ली सल्तनत की। तो इसको हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे, गुलाम वंश को, जितने भी वंश है सभी को डिटेल्स में अगले वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। रजिया सुल्तान का जो शासनकाल था जो 1226 ईस्वी से 1239 ईस्वी तक था। उसके बाद है मुइजुद्दीन बहराम शाह, जिसकी शासनकाल है 1240 से 1242 ईस्वी तक। ठीक है, फिर दूसरे नेक्स्ट है अलाउद्दीन मसूद शाह, जिसका शासनकाल है 1242 से 1246 ईस्वी तक। नेक्स्ट है नसीरुद्दीन महमूद, जिसका शासनकाल है 1246 से 1265 ईस्वी तक। ठीक है, तो अब नेक्स्ट देखते हैं जिसमें बलबनी राजवंश, जिसमें सबसे पहला शासन जो किया गयासुद्दीन बलबन 1265 से 1287 ईस्वी तक। उसके बाद मुइजुद्दीन कैकुबाद, जो कि 1287 से 1290 ईस्वी तक शासन किया। उसके बाद है शमसुद्दीन क्यूमर्श, जिसका शासनकाल है 1290 ईस्वी तक। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों ने 11 जो दिल्ली सल्तनत पे जो गुलाम वंश जो शासन की, इसके टोटल 11 शासक रहे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग खिलजी वंश में आते हैं, जिसमें 5 शासक रहे। ठीक है, पहला है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, जिसका शासनकाल है 1290 ईस्वी से 1296 ईस्वी तक। नेक्स्ट है हमारा अलाउद्दीन खिलजी, जिसका शासनकाल है 1296 से 1316 ईस्वी तक। ठीक है, नेक्स्ट है शिहाबुद्दीन उमर, जिसका शासनकाल है 1316 ईस्वी से 1316 ईस्वी, जो कि 35 दिन तक शासन की है। ठीक है, नेक्स्ट है कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, जिसका शासनकाल है 1316 ईस्वी से 1320 ईस्वी। नेक्स्ट है नासिरुद्दीन खुसरो खां, जिसका शासनकाल है 15 अप्रैल से 7 सितंबर 1320 ईस्वी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। अब आते हैं हम लोग तो खिलजी वंश के 5 शासक को देख लिए। अब तुगलक वंश, तुगलक वंश में टोटल 9 शासक ने शासन किया। ठीक है, पहला है गयासुद्दीन तुगलक शाह, जिसका शासनकाल है 1320 से 1325 ईस्वी तक। नेक्स्ट मोहम्मद बिन तुगलक, जिसका शासनकाल है 1325 ईस्वी से 1391 ईस्वी तक। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फिरोज शाह तुगलक 1391 से 1388 ईस्वी तक। नेक्स्ट गयासुद्दीन तुगलक शाह द्वितीय, जिसका शासनकाल है 1388 से 1389 ईस्वी तक। उसके आगे है अबू बक्र शाह, जिसका शासनकाल है 1389 से 90 ईस्वी तक। फिर है मुहम्मद शाह तृतीय, जिसका शासनकाल है 1390 से 1394 ईस्वी। नेक्स्ट है अलाउद्दीन सिकंदर शाह प्रथम, जनवरी मार्च 1394 ईस्वी तक। इसमें 2 स्वतंत्र शासक है। ठीक है, 2 स्वतंत्र शासक नसरुद्दीन मोहम्मद महमूद शाह 1394 से 1413 ईस्वी दिल्ली में। और नेक्स्ट है नुसरत शाह 1394 से 1398 ईस्वी फिरोजाबाद। ठीक है, अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग सैयद वंश को देखते हैं। सैयद वंश में चार शासक थे। ठीक है, पहला खिज्र खां जिसका शासनकाल है 1414 से 1421 वर्ष। दूसरा है मुबारक शाह जिसका शासनकाल है 1421 से 1434 ईस्वी। फिर नेक्स्ट है मुहम्मद शाह जिसका शासनकाल है 1434 से 1445 ईस्वी। नेक्स्ट है अलाउद्दीन आलम शाह जिसका शासनकाल है 1445 से 1451 ईस्वी तक। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा सैयद वंश के चार शासकों को जान लिया। नेक्स्ट देखते हैं अब लोधी वंश जो कि अंतिम शासन थे दिल्ली सल्तनत के, जिसमें तीन शासक रहे। बहलोल लोधी इसके प्रथम शासक थे जिसकी शासनकाल है 1491 से 1489 तक, ठीक है, ईस्वी तक। नेक्स्ट है सिकंदर लोधी 1489 से 1517 ईस्वी तक। उसके बाद नेक्स्ट है इब्राहिम लोधी द्वितीय, ठीक है, इसका शासनकाल 1517 से 1526 ईस्वी तक रहा। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग। इसमें देखते हैं दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक के बारे में जानते हैं। ठीक है, तो इसमें बता रहा है कि इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक था इल्तुतमिश। ठीक है, इनका शासनकाल 1210 से लेकर के 1236 ईस्वी तक रहा। ठीक है, इल्तुतमिश ने दिल्ली सल्तनत के अस्थायित्व के लिए अपने कार्य किए, जैसे तुर्कान ए चहलगानी का गठन, विरोधियों का दमन, नवीन प्रकार के सिक्कों का प्रारंभ, नवीन प्रकार के सिक्कों का प्रारंभ किया। ठीक है, नेक्स्ट है इल्तुतमिश ने सुल्तान ए आजम की उपाधि धारण की थी। यह दिल्ली को राजधानी बनाने वाला प्रथम शासक बना था इल्तुतमिश। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं और आज का लास्ट पॉइंट से नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, दिल्ली पर शासन करने वाले कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुबी और इल्तुतमिश ने शशमी व बलबन ने बलबनी वंश की स्थापना की। तो इसको ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ जाना दिल्ली सल्तनत पे शासन करने वाले पांच वंश के बारे में, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश में किन लोधी वंश में किस किस शासक ने शासन किया। ठीक है, तो इसको हम लोग आज इतना ही देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग गुलाम वंश के बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो सभी वंश के बारे में डिटेल्स में नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते चले जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की क्लास से आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा। तो इसी तरीके से रोजाना हमारे YouTube channel AV academy पे बने रहिए और इस YouTube channel को आप आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि इस क्लास का बेनिफिट आप भी ले सके और दूसरे लोग भी ले सके। Thanks for watching my video.